सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 7 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसने तीसरी बार नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप को जीता, तो आंसर होगा आईटीबीपी ने। तो बात कर रहे हैं यहाँ पे नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप की। इस बार ये इसका 12वां संस्करण था। कहां पे हुआ? लेह लद्दाख में हुआ। किसने जीता याद रखना, आईटीबीपी ने जीता है। किसको हराया? लद्दाख स्काउट्स को हराया। ये आईटीबीपी ने लगातार तीसरी बार ये चैंपियनशिप जीती है, इसलिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है। आईटीबीपी की बात करेंगे, Indo Tibetan border police force, स्थापना होती है 1962 में, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और इसका आदर्श वाक्य क्या होता है? शौर्य, दृढ़ता, कर्मनिष्ठा। वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? अनीश दयाल सिंह है। अच्छा, आईटीबीपी किस बॉर्डर पे हमारी रक्षा करता है? तो याद रखना भारत चाइना जो बॉर्डर है वहां पे आईटीबीपी हमारी रक्षा करता है। उसी तरह से अगर आपसे पूछे कि भारत और पाकिस्तान सीमा पे या भारत और बांग्ला बांग्लादेश सीमा पे हमारी रक्षा कौन करते हैं, तो बीएसएफ के जवान हमारी रक्षा करते हैं। वैसे भारत चाइना की बॉर्डर को क्या कहते हैं? मैकमोहन लाइन कहते हैं। और हॉकी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको याद आएगा, अभी मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुए थे भारत में, भारत में भी उड़ीसा में हुए थे, जो कि इसका 15वां संस्करण था। उसमें फर्स्ट नंबर पे जर्मनी रहा है, सेकंड पे बेल्जियम है और तीसरे स्थान पे नीदरलैंड है। वैसे हॉकी इंडिया के भी अध्यक्ष नए बन गए हैं, दिलीप टिर्की उनका नाम है। और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की बात करेंगे तो उसके भी नए अध्यक्ष बने हैं, मोहम्मद तैयब इकराम उनका नाम है। वैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा लोजैन स्विट्जरलैंड में। अगर मैं आपसे पूछूं कि 2022 में जो सुल्तान जोहर हॉकी कप हुआ था उसको भी तीसरी बार जीता था भारत ने, ऑस्ट्रेलिया को हराया था इस बार, जो कहां पे हुआ था? मलेशिया में हुआ था। और अब पूछें अगर F I H hockey five S का पहला खिताब किसने जीता, तो आंसर होगा भारत ने, पोलैंड को हराया था। कहां हुआ था? लुजैन स्विट्जरलैंड में। अच्छा, हॉकी से संबंधित कुछ ट्रॉफीज आप याद रखना, जैसे कि अजलान शाह कप हो गया, आगा खां कप हो गया, नेहरू कप हो गया, ध्यानचंद कप हो गया, रंगास्वामी कप हो गया, सिंधिया कप हो गया, रणजीत सिंह कप हो गया। इनका सबका संबंध है हॉकी से, ध्यान रखना। ये बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जीता, तो आंसर होगा डॉक्टर पेगी मोहन ने। तो अभी लेखक डॉक्टर पेगी मोहन ने Mathrubhumi international festival of letters 2023 के चौथे संस्करण में Mathrubhumi book of the year का पुरस्कार जीता है। ये जो पुरस्कार है, ये जो उनकी बुक है वेंडरर्स किंग्स एंड मर्चेंट, उसने ये पुरस्कार जीता है। अच्छा, ये डॉक्टर प्रभा अत्रे की बात करें तो इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार हम पढ़ चुके हैं। अभी लेटेस्ट पढ़ा था हमने जब Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से इनको सम्मानित किया गया था। और पिछले साल हमने पढ़ा था जब 2022 में पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया गया था। इनका संबंध किराना घराने से है। और अभी राजस्थान में जो सीईटी EXAMS हुए थे वहां पे ये प्रश्न आया था। किसी ने अगर दिया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी आर विष्णु प्रसाद की बात करें तो वर्ष 2022 के सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक के रूप में इनको इंडियन अचीवर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। वहीं डॉक्टर तपन सेकिया की बात करें तो 2022-23 के लिए असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से इनको सम्मानित किया गया। तो ये नाम ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा, फिर बताइए कि फरवरी 2023 में प्रसिद्ध पार्श्व गायिका वाणी जयराम का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा 2023। तो अभी 2023 में ही इनको पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और अभी इनका निधन हो गया, तो इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। और आपको बता दूं, ये जो पार्श्व गायिका है वाणी जयराम, इनको तीन बार सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायिका का राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल चुका है। इन्हें आधुनिक भारत की मीरा भी कहा जाता है। ये कहां से थी? तमिलनाडु से थी। अब पद्म पुरस्कारों की बात है तो भैया ये तो प्रश्न आएगा आपका, और यहां से और भी प्रश्न आ सकते हैं, तो एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। जैसे कि इस बार भारत रत्न नहीं मिला, पद्म पुरस्कारों में बात करेंगे तो हमारा जो दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है पद्म विभूषण, वो छह जनों को मिला है। पद्म भूषण नौ को मिला है और पद्मश्री 91 को मिला है। तो टोटल आप बात करोगे तो 106 लोगों को मिला है। पद्म विभूषण की बात करते हैं तो वो छह लोग कौन कौन है, जिसमें से तीन तो मरणोपरांत मिला है। कौन कौन? बाल कृष्ण दोषी, ये आर्किटेक्ट थे, एक दिलीप महालनोबिस ओआरएस के जनक थे, चिकित्सा के क्षेत्र में मिला, और एक मुलायम सिंह यादव जो कि समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। ये तीन तो हो गए मरणोपरांत वाले, और बाकी तीन कौन है? जाकिर हुसैन हो गए, एस एम कृष्णा हो गए जो कि कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, और एक है श्रीनिवासन वर्धन। तो ये नाम आप याद रखना। बाकी पद्म भूषण और पद्मश्री की हम चर्चा यहाँ पे नहीं करेंगे। वैसे इस टॉपिक के ऊपर एक सेपरेट अलग से वीडियो बना दिया और वो भी वीडियो ज्यादा लंबा नहीं है, मुश्किल से नौ या दस मिनट का वो वीडियो है। तो वहां जाकर के इन सारे पॉइंट्स को आप क्लियर कर लेना, क्योंकि यहां से आपके एग्जाम में प्रश्न जरूर आएंगे। तो ये दस मिनट का इन्वेस्टमेंट आप जरूर करना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। और हाँ, कल मैंने आप लोगों से पूछा था कि सोलर सिस्टम, सौर मंडल से संबंधित जो एग्जाम में प्रश्न आपके पूछे जाते हैं उन पे क्विज बना दूं क्या? आप लोगों ने कहा बना दो, तो बना करके अपलोड कर दिए मैंने क्विज, जाकर के लगा लेना आपकी CRACK EXAM Application पे और अच्छे से प्रैक्टिस करते रहना। सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन रखे हैं इसमें मैंने। उसके अलावा Topic Wise सीरीज हमने जो स्टार्ट की है, जनवरी के तीन पार्ट अभी अपलोड हो चुके हैं। मतलब इस जनवरी महीने में जितने भी आपने अपॉइंटमेंट्स पढ़े उसका वीडियो आपको मिल जाएगा, और एक स्पोर्ट्स से संबंधित जो भी आपने प्रश्न पढ़े जनवरी में उस पर वीडियो बना दिया, और भारत या विश्व में जो भी चीजें पहली बार हुई है इससे संबंधित जो भी हमने प्रश्न पढ़े हैं अभी जनवरी महीने में, उसका भी एक अलग से वीडियो बना दिया। आगे और भी वीडियो आएंगे, लेकिन अभी तक तो तीन आ गए, तो पहले इन्हें जाकर के सुन लो, इनकी क्विज जाकर के लगा लो, प्रैक्टिस कर लो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इन्हें आप जम के शेयर करो, क्योंकि इस महीने अगर रेस्पॉन्स नहीं मिला तो फिर आगे के महीने के नहीं बना पाएंगे, क्या मतलब है? अगर आप लोग इसे देखोगे नहीं, शेयर ही नहीं करोगे, रेस्पॉन्स ही नहीं मिलेगा इन वीडियोस को, तो फिर आगे के महीनों में इस तरह के वीडियो किसके लिए बनाएंगे? तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ इन्हें शेयर ज़रूर करो अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि जो भी इंटरेस्टेड है वो इसे देखे ज़रूर। देखेंगे, व्यूज़ बढ़ेंगे, रेस्पॉन्स आएगा, तो अपने आप मेरा मनोबल बढ़ेगा कि हाँ आगे के भी इसे कंटिन्यू रखना चाहिए, आगे के भी बनाने चाहिए। चलिए अभी बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में कहाँ एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया? तो आंसर होगा कर्नाटक में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी 6 फरवरी 2023 को कर्नाटक के तुमकुरु में हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के हेलीकॉप्टर कारखाने का उद्घाटन किया। ये हेलीकॉप्टर फैक्ट्री एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण सुविधा है। ये शुरुआत में लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर का उत्पादन करेगी और रक्षा मंत्रालय के अनुसार ये कारखाना शुरुआत में हर साल 30 हेलीकॉप्टर का उत्पादन करेगा, फिर इसे धीरे धीरे बढ़ा करके 90 तक पहुंचाया जाएगा। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड की बात करें, स्थापना होती है 1940 में, हेडक्वार्टर बंगलुरु में है और उसके अध्यक्ष हैं आर माधवन। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं अदानी ग्रीन ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा प्लांट कहां पे शुरू किया था? राजस्थान के जैसलमेर में, जिसकी कैपेसिटी 600 मेगावाट। अगर मैं आपसे पूछूं अभी एशिया का सबसे बड़ा बायोगैस प्लांट ये कहां पे शुरू हुआ? पंजाब में। अगर मैं आपसे पूछूं एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगत्से नदी है, चाइना में मिलेगी। अगर मैं आपसे पूछूं भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन कहां पे किया गया? आंध्र प्रदेश में। अगर मैं आपसे पूछूं भारत का पहला बायोमास आधारित प्लांट ये कहां पे स्थापित हुआ? मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। अगर मैं आपसे पूछूं भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट कहां पे शुरू हुआ? तो असम में। तो ये पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा, बात वैसे यहाँ पे कर्नाटक की है तो कर्नाटक भी देख लो मैप में। ये रहा मैप में कर्नाटक, कैपिटल इसकी बंगलुरु है। याद रखना बंगलुरु में ही आपको हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड का हेडक्वार्टर मिलेगा, इसरो का मिलेगा, विप्रो का मिलेगा, इन्फोसिस, इन सब का यहीं पर है हेडक्वार्टर। इसी को सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। मुख्यमंत्री कौन है? बसवराज बोम्मई है और थावरचंद गहलोत यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ का राजकीय पशु हाथी है, राजकीय फूल कमल का है। अभी आपको याद हो तो जनवरी 2023 में 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन हुआ था कर्नाटक में। और पूछे अगर आपसे कि भारत का पहला थ्री डी पोस्ट ऑफिस ये किस शहर में खुलेगा, तो आंसर होगा बंगलुरु में। और अभी कर्नाटक रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था मरणोपरांत? पुनीत राजकुमार को, कन्नड़ एक्टर हैं ये। और आपको याद हो तो मिस इंडिया 2022 का खिताब जीता था सिनी शेट्टी ने, वो कर्नाटक से ही है। और जो अभी मैंने आपको बताया राजस्थान में सीईटी के एग्जाम हुए थे, वहां पे यहां से भी प्रश्न आया था, लेकिन वहां पे ये नहीं पूछा कि किसने जीता, वहां पूछा था फर्स्ट रनर अप कौन रही, तो ये भी हम पढ़ चुके हैं, रूबल शेखावत रही है। बाकी आप जानते हो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा संस्करण हुआ था कर्नाटक में।
उसका शुभंकर क्या था? मैस्कॉट वीरा, और उसमें टॉप पे रही थी जैन यूनिवर्सिटी, ये बंगलुरु की है। अच्छा, अब आप मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो तीसरा संस्करण 2023 में होना है वो कहाँ पे होना है? आपको जोग जलप्रपात वाटरफॉल ये यहीं पे मिलेगा, कर्नाटक में शरावती नदी पर है। इसे गैरसप्पा वाटरफॉल भी कहा जाता है। और अभी कर्नाटक ने बंगलुरु में अपनी तरह का पहला पशु कल्याण वॉर रूम शुरू किया था। और भारत का पहला चंदन संग्रहालय ये कर्नाटक के मैसूर में स्थापित किया जाएगा। यहीं पे आपको अलमाटी बांध मिलेगा कृष्णा नदी पर, कृष्ण राज सागर बांध मिलेगा कावेरी नदी पर। अच्छा, भारत की पहली तट रक्षक अकादमी कोस्ट गार्ड एकेडमी कहाँ पे स्थापित की जाएगी? मंगलुरु में। और कर्नाटक सरकार ने देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस को भी शुरू किया। भारत का पहला खिलौना निर्माण समूह टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर ये बनेगा कर्नाटक में। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने वाला पहला राज्य आपका कर्नाटक ही है। तो इतने पॉइंट्स आप यहां से याद रखें। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस भारतीय ने तीसरी बार ग्रैमी पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा रिकी केज ने। तो अभी आप याद रखना, पैंसठवें वार्षिक ग्रैमी पुरस्कार समारोह का आयोजन किया गया अभी 5 फरवरी 2023 को अमेरिका के लॉस एंजलिस में हुआ ये। और इसमें बंगलुरु के संगीतकार हैं रिकी केज, इन्होंने तीसरी बार ग्रैमी पुरस्कार जीता है। उन्होंने स्टीवर्ड कॉपलैंड के साथ उनके एल्बम डिवाइन टाइम्स के लिए ये अवार्ड जीता है। और याद रहे कि रिकी केज ये ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले भारत के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए। और बात करेंगे कौन से नंबर के भारतीय हैं, तो ये पुरस्कार जीतने वाले वो चौथे भारतीय हैं। तीसरी बार जीता इन्होंने ये ग्रैमी पुरस्कार। अपना पहला ग्रैमी पुरस्कार इन्होंने 2015 में जीता था। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। बाकी अभी आप जानते हो आरआर मूवी का एक गाना है नाटू नाटू, उसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2023 का बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला था। और ये जो नाटू नाटू सॉन्ग है इसके म्यूजिक डायरेक्टर है, उनका नाम है एम एम कीरावनी, उनका नाम याद रखना। अभी उन्हें 2023 में पद्म श्री से सम्मानित किया गया था। तो ये नाम इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अभी इस नाटू नाटू सॉन्ग को बहुत बड़ा अवार्ड मिला है, तो इससे संबंधित जो प्रश्न बनेंगे वो इंपॉर्टेंट है। अब इनसे संबंधित एम एम कीरावनी का नाम है और एम एम कीरावनी को पद्मश्री मिल गया, तो इस कारण से इनका नाम दो बार इंपॉर्टेंट हो गया। अब वो आपसे एग्जामिनर ये नहीं पूछेगा कि इसके म्यूजिक डायरेक्टर कौन है, वो आपसे पूछ लेगा कि अभी एम एम कीरावनी को कौन सा पद्म पुरस्कार मिला है, या ऑप्शन देकर के पूछ लेगा कि इसमें से पद्मश्री किसको मिला, तो उसमें से सही उत्तर हो जाएगा एम एम कीरावनी। अब आप सोचोगे कि यार 91 थे पद्मश्री वाले, एम एम कीरावनी का ही नाम क्यों पूछा? क्योंकि इनका नाम इंपॉर्टेंट हो गया था नाटू नाटू के कारण, इसलिए पूछ लिया। कहीं से भी कुछ भी घुमा सकता है, बस आपको कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। वो मर्जी आए जैसे घुमा ले, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप कह दोगे घुमा ले भाई जैसे तो घुमाना है। अच्छा, इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं कि 2020 के लिए बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे मिला था? आशा पारेख को मिला था। तो ध्यान रखना, ये भी। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में महिला जननांग विकृति के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय शून्य असहिष्णुता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 6 फरवरी को। तो हर साल 6 फरवरी को महिला जननांग विकृति के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय शून्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसे मनाने का उद्देश्य तो जननांग विकृति को जड़ से खत्म करना और इसके कारण महिलाओं को होने वाली समस्याओं के बारे में लोगों को जागरूक करना, उन्हें इसके बारे में शिक्षित करने के उद्देश्य से यह दिन मनाया जाता है। पहली बार इसे 2003 में मनाया गया था। बात करें इस बार थीम क्या है? Partnership with men and boys to transform social and gender norms to end female genital mutilation. अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा हूं, अभी फरवरी में इससे पहले तीन इंपॉर्टेंट डे हम मना चुके हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कौन कौन से डे हैं वो। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको एक बार रिवाइज कराता हूं। देखो, महिलाओं से पहले आप दो दिन और याद रखो। एक तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को होता है और राष्ट्रीय महिला दिवस नेशनल वुमेन्स डे वो 13 फरवरी को होता है, सरोजिनी नायडू जी की जयंती को। और इसी दिन रेडियो डे भी होता है। अभी राष्ट्रीय महिला आयोग भी न्यूज में था। वैसे इसकी स्थापना होती है इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में। दो कारण से न्यूज में था ये। अभी इसने कौन सा अपना स्थापना वर्ष बनाया? तो इकतीसवां। और इसकी पहली अध्यक्ष कौन थी? जयंती पटनायक थी, जिनका भी निधन हो गया। और वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा है। अभी राजस्थान का जो सीईटी वाला एग्जाम है उसमें एक शिफ्ट में ये प्रश्न भी पूछा गया था। और आप जानते हो कितनी बार हम रिवाइज कर चुके हैं इसे। और महिलाओं से एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, एक अचीवमेंट कि अभी महिला under 19 T twenty world cup 2023 का खिताब भारत ने जीता है। पहली बार भारत ने कोई महिला आईसीसी टूर्नामेंट जीता है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इंग्लैंड को हराया था, कहाँ हुआ था? साउथ अफ्रीका में। अगर मैं आपसे पूछूं किस मंत्रालय ने महिलाओं के लिए समर्थ नाम से एक अभियान शुरू किया था, तो आंसर होगा एमएसएमई मंत्रालय ने। अगर मैं पूछूं कि किस राज्य में पहला केवल महिला संचालित सहकारी Bank खोला गया, तो आंसर होगा राजस्थान में। बताओ नारी को नमन योजना किसने शुरू की थी? हिमाचल प्रदेश ने। बताओ किस केंद्र शासित प्रदेश ने महिलाओं के लिए सात नाम से एक पहल शुरू की थी, तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर ने। बताओ किस Bank ने महिलाओं के लिए महिला मित्र प्लस नाम से बचत योजना शुरू की? फेडरल Bank ने। और बताओ किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना शुरू की? आ मध्य प्रदेश ने। और अगर पूछूं कि गूगल ने महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था, किस नाम से? वुमेन विल नाम से। तो ये पॉइंट्स भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। बढ़ते आगे। फिर बताइए, फरवरी 2023 में प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शमिका रवि को। तो याद रखना शमिका रवि, इनको प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में भी नियुक्त किया गया।
वर्तमान में आपको बता दूं, अर्थशास्त्री विवेक देबरॉय की अध्यक्षता वाली आर्थिक सलाहकार परिषद में एक सदस्य और छह अंशकालिक सदस्य यानी कि पार्ट टाइम मेंबर है। सुष्मिता शुक्ला का नाम आपने सुना है, अभी फेडरल रिजर्व Bank की पहली उपाध्यक्ष बनी थी। और अगर शांति कुमारी की बात करें तो तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी। और सुरभि जखमोला की बात करें तो ये विदेशी परियोजना पर तैनात होने वाली बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला अधिकारी बनी थी। किस देश में? भूटान में। और किस प्रोजेक्ट के तहत? प्रोजेक्ट दंतक, ये भी याद रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस हवाई अड्डे पर देश का पहला मल्टीप्लेक्स थिएटर शुरू किया गया? तो आंसर होगा चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। मतलब भारत में अब तक किसी भी हवाई अड्डे पर आपको मल्टीप्लेक्स नहीं मिलेगा, पर अब लॉन्च कर दिया गया। कहां पे? चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। इसीलिए कहा देश का पहला एयरपोर्ट बन गया है ये, जहां पे मल्टीप्लेक्स लॉन्च किया गया है, जिसमें बैठने लोगों के बैठने की कैपेसिटी है 1155। मतलब अब आप ट्रेवल कर रहे हो यहां से और आपके पास टाइम हो तो आप वहां पे फिल्म भी देख सकते हो। अभी आपको याद होगा, अभी नागरिक विमानन महानिदेशालय directorate general of civil aviation के नए प्रमुख कौन बने थे? विक्रम देव दत्त। और गोवा का जो मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका नाम गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पारिकर के नाम पर रखा गया है। और अभी इसी हवाई अड्डे ने बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का पुरस्कार भी जीता था। अच्छा, अगर एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि बताओ केंद्र सरकार ने 2025 तक कितने नए हवाई अड्डे बनाने का टारगेट रखा है, तो आंसर होगा 220। और पूछूं अगर मैं आपसे कि सोलर एविएशन फ्यूल का इस्तेमाल करने वाली पहली एयरलाइन कौन सी बनी थी? Swiss international airline. और चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के भगत सिंह जी के नाम पे कर दिया गया। अरुणाचल प्रदेश का जो तीसरा हवाई अड्डा है उसका नाम क्या रखा गया? डोनी पोलो हवाई अड्डा। और अभी प्रधानमंत्री जी ने झारखंड में देवघर हवाई अड्डे का भी उद्घाटन किया था। चलो बताओ कौन सा हवाई अड्डा पूरी तरह से हाइड्रो और सोलर से चलने वाला पहला हवाई अड्डा बना भारत का? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कि औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदल के किनके नाम पे रखा गया या क्या रख दिया गया? संभाजी महाराज एयरपोर्ट कर दिया गया। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदल के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम पे कर दिया। क्या आप मुझे बता सकते हो गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट कहाँ मिलेगा? तो आंसर होगा असम में। आधुनिक असम का संस्थापक इनको कहा जाता है भाई। बाकी जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ मिलेगा? पटना में। इस तरह के प्रश्न आते हैं, प्रश्न आते हैं STATIC प्रश्न एग्जाम में। बताओ, उत्तर दो। एक और प्रश्न का उत्तर दो। वीर सावरकर एयरपोर्ट बताओ कहाँ मिलेगा? अंडमान निकोबार में। अगर पूछे सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ मिलेगा? कोलकाता में। और लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट ये आपको वाराणसी में मिल जाएगा। और चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लखनऊ में मिलेगा।
बिरसा मुंडा एयरपोर्ट बताओ कहाँ मिलेगा? अब इसमें कंफ्यूज मत होना। अभी जो स्टेडियम भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया आपके राउरकेला उड़ीसा में, उसका नाम बिरसा मुंडा जी के नाम पे रखा गया, लेकिन इनके नाम पे एयरपोर्ट आपको मिलेगा रांची झारखंड में। और हरियाणा में अभी हिसार एयरपोर्ट का नाम महाराजा अग्रसेन के नाम पे रखा गया है। हमारे एविएशन मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया है, विमानन मंत्री। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। फिर बताइए किस योजना के तहत भारतीय रेलवे ने गुजरात की विरासत को प्रदर्शित करने के लिए गर्वी गुजरात यात्रा की शुरुआत की है? तो आंसर होगा एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना। तो भारतीय रेलवे ने गुजरात की विरासत को प्रदर्शित करने के लिए एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत गर्वी गुजरात यात्रा शुरू की है। और अगर पूछे किस स्टेशन से शुरू हुई तो दिल्ली सफदरगंज स्टेशन से। तो इस यात्रा में statue of unity, Champaner, Somnath, Dwarka, Nageshwar, Ahmedabad, Modhera और पाटन सहित गुजरात के प्रमुख तीर्थ और विरासत स्थलों का दौरा करवाया जाएगा। ये यात्रा आठ दिनों की है और 156 पर्यटक इसमें यात्रा कर सकेंगे एक बार में। अच्छा, बात यहाँ पे हमने करी एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना की, तो ये भी ध्यान रखो ये कब शुरू हुई थी? 2015 में। क्या उद्देश्य था इसका? मतलब इसे अलग अलग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लोगों के बीच जुड़ाव को बढ़ावा देने के लिए शुरू किया गया था, जिससे जिससे वो एक दूसरे की संस्कृति को, रीति रिवाज को, वहाँ के खान पान को, उनके संगीत, खेल प्रथाओं को समझ सकें। मतलब मेन उद्देश्य यही था कि जब आप किसी दूसरे राज्य में जाओ तो आपको बाहरी व्यक्ति जैसा महसूस न हो। आप जानते हो हमारे वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं। और पहले कौन थे? जॉन मथाई थे। अभी रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बन गए, अनिल कुमार लाहोटी नाम है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं अभी अहमदाबाद और दिल्ली के बीच में जो संपर्क क्रांति एक्सप्रेस चलती है उसका नाम बदल के अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया। और अभी हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बना था चाइना, पहला देश जर्मनी है। आप जानते हो पहली वंदे भारत ट्रेन ये कहाँ से कहाँ चली थी? दिल्ली से वाराणसी। हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदल के नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया। और इंडिया में फादर ऑफ रेलवे कहा जाता है डलहौजी को, क्योंकि उन्हीं के समय भारत की पहली ट्रेन चली थी मुंबई से ठाणे, 1853 की बात है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि भारतीय रेलवे ने भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया, आंसर होगा आईआईटी मद्रास। और कवच क्या है? कवच भारतीय रेलवे ने अभी स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का परीक्षण किया था, उसी का नाम कवच है। मतलब एक पटरी पे अगर दो ट्रेनें आमने सामने आएगी तो उनको ये टकराने से रोकेगा। अगर मैं पूछूं रेल बजट और आम बजट को अलग करने वाली समिति का नाम क्या है? एकवर्थ समिति। कब आई थी? 1924 में। और इन्हें साथ में लाने वाली समिति विवेक देबरॉय समिति, कब? 2017 में। याद रखना ये पॉइंट्स, बढ़ते हैं आगे। बाकी बात करें अभी हाल ही में किस देश ने 4 फरवरी 2023 को नमो नमो मठ a step towards a century theme के तहत स्वतंत्रता के 75 साल पूरे होने का जश्न मनाया? तो आंसर होगा श्रीलंका। तो अभी श्रीलंका ने 4 फरवरी 2023 को नमो नमो मठ a step up towards a century theme के तहत स्वतंत्रता के 75 साल पूरे होने का जश्न मनाया।
और भारत के जो केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री हैं वी मुरलीधरन, उन्होंने भी इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया। अब बात श्रीलंका की है तो ये रहा मैप में श्रीलंका। इसे पहले सिलोन के नाम से जाना जाता था। आपको इसकी दो कैपिटल मिलेगी, इसकी कमर्शियल कैपिटल है कोलंबो, यहीं पे हेडक्वार्टर है एशियन क्रिकेट काउंसिल का, और इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। करेंसी है श्रीलंकन रुपी। प्रेसिडेंट कौन है? रानिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री हैं दिनेश गुणवर्धने। भारत और श्रीलंका के बीच में एक स्ट्रेट आपको मिलेगा जिसे कहते हैं पाक स्ट्रेट, पाक जल डमरू मध्य। और हम श्रीलंका के साथ में मित्र शक्ति एक्सरसाइज करते हैं, स्लाइनेक्स नाम की एक्सरसाइज करते हैं। और याद रखना, under 19 men's T twenty world cup का आयोजन जो 2024 में होगा वो श्रीलंका में ही होगा। और आपको याद हो तो अभी 2022 में जो पुरुषों का एशिया कप हुआ था ना, कहाँ पे? यूनाइटेड अरब अमीरात में, उसको श्रीलंका ने जीता था पाकिस्तान को हरा करके। और महिलाओं का जो एशिया कप हुआ था वो बांग्लादेश में हुआ था, उसमें भारत जीता था श्रीलंका को हरा करके। अच्छा, अब हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि अब अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता देश कौन सा बन गया, तो आंसर होगा कांगो गणराज्य। अभी एमपीसी के द्वारा सौरमंडल में स्थित किस ग्रह के आसपास 12 नए उपग्रहों की खोज की गई, तो आंसर होगा बृहस्पति, जुपिटर। और अब सबसे ज्यादा भी इसी के हो गए हैं 92। फिर अगला प्रश्न है, भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा को किसने शुरू किया? माइक्रोसॉफ्ट ने। फिर बताओ, फरवरी 2023 में पाकिस्तान के किस पूर्व राष्ट्रपति का निधन हो गया? परवेज मुशर्रफ। फिर बताओ, अभी दिसंबर 2023 तक भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन संचालित करने की घोषणा की गई है, उसका नाम क्या है? वंदे मेट्रो। फिर बताओ, अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस कब मनाया गया? 4 फरवरी को। फिर बताओ, अभी अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा थर्टी सिक्स्थ। कहाँ पे हुआ? हरियाणा के फरीदाबाद में। फिर बताओ, नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 के पहले संस्करण को किसने जीता? तो आंसर होगा केरल ने, पंजाब को हराया। और फिर बताओ, भारतीय सेना के द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा लद्दाख में। तो ये हमने कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन कर लिया। और आपको पता है डेली हम वीडियो के लास्ट में एक तो लास्ट डे Current Affairs का रिवीजन करते हैं और 2022 के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का क्विक रिवीजन करते हैं। उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाता है जिसमें टॉप 5 आपके STATIC और टॉप 5 आपके साइंस के प्रश्न भी होते हैं। लेकिन आज हम नहीं कर पाएंगे, एक्चुअली आज मेरे पास टाइम की शॉर्टेज है थोड़ी, और सही बताऊं तो टाइम की कमी के कारण ही मैं शीट भी आपकी तैयार नहीं कर पाया, पीपीटी तैयार भी नहीं हो पाई। तो आज हम इसको इतना ही रखते हैं, होमवर्क प्रश्न और देख लेते हैं, फिर सेशन एंड करते हैं। और अगर प्लीज़ सेशन अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक करके शेयर भी कर देना। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि आप में से कौन-कौन स्टूडेंट चाहते हैं, जो अभी मैंने आपको बताया ना कि राजस्थान में अभी सीटी का एग्जाम हुआ था, 2-3 शिफ्टों में हुए, वहां पे जो Current Affairs के प्रश्न पूछे गए, सिर्फ Current Affairs के प्रश्न, Current Affairs ही पढ़ाते हैं, तो Current Affairs के प्रश्न कौन-कौन से आए थे, अगर इस पे एक छोटा सा वीडियो मैं बनाऊं, क्या आप लोग इंटरेस्टेड हैं? ताकि आप लोगों को भी ये कॉन्फिडेंस हो जाए कि हाँ आप जो चीज़ पढ़ रहे हो वो सही तो है ना। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो फिर मैं मेहनत भी करूं, बताना कमेंट बॉक्स में।
तो कल की वीडियो में आपसे पूछा था कि वर्ष 2022 के सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक के रूप में किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा आर विष्णु प्रसाद को। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क। और वैसे 6 फरवरी के daily current affairs क्विज के रिजल्ट भी हमारे पास आ चुके हैं। टॉप 5 स्टूडेंट्स की बात करें तो टॉप किया है निहाल गुप्ता ने, कॉन्ग्रेचुलेशन निहाल। फिर ईश्वर हैं, फिर नरेंद्र, के एम उपाध्याय और आलोक कुमार हैं। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। बाकी जो क्विज नहीं लगा रहे, मैं कहूंगा क्विज जरूर लगाएं। फायदा आपको क्या मिलेगा, ये जो हम पढ़ रहे हैं इनका तो क्विज आपको मिलेगा इसे इन क्वेश्चन का। बाकी 5-6 क्वेश्चन पुराने महीनों की भी तो ऐड कर रहा हूं मैं, उनका भी तो आपका रिविजन होगा। प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहीं पे पीडीएफ भी मिल जाएगी। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।